नमस्कार आपका मेरी अपनी महिफिल में एक बार फिर्स तक्वाल है स्वागत्य जिया वही महिफिल जिसमें मैं आज कल आपको सादत हसन मंटो के अफसाने सुना रहा हूं अब मैं धीरे धीरे सादत हसन मंटो की वो तबाम तीन सौ तक्लीकात जो मेरे पास वजूद हैं अपलोड कर चुकने के बेरत करीब हूँ तो मेरी एक मुहिम कि उनकी तक्लीकात को डॉक्यूमिंट किया जा सके धीरे धीरे अंजाम को पहुंच रही है इसके बाद हल्बे ने कहा मैं इसके चुखताई की तखलीखात को टॉक्यूमेंट करने की कोशिश करूँगा दौा कीजिए कि अपनी उस कोशिश पर भी काम्याब लगूँ आज मैं आपको सुना रहा हूँ सादत असन मंटो का अफसाना एक जाहिदा एक फाहिशा जावेद मसूद से मेरा इतना गहरा दोस्ताना था कि मैं एक कदम भी उसकी मर्जी के खिलाफ उठा नहीं सकता था वो मुझ पर निसार था और मैं उस पर हम रोज करीब करीब दस बारा घंटे साथ रहते थे वो अपने दिश्टेदारों से खुश नहीं था इसलिए जब भी वो बात करता तो कभी अपने बड़े भभाई की बुराई करता और कहता संग बाश बिरादर खूर्द मुबाश और कभी कभी तो घंटों खामोश रहता जैसे खिला में देख रहा है मैं उसके उन लमाद से तंगा कर जब जोर से पुकारता जावेद ये क्या बेहुद की है वो एकदाँ चौकता और माजलत तलब करता सादित भाई माफ करना अच्छा तो फिर क्या हुआ वो उस वक्त बिलकुल खाली उस जहन होता मैं कहता भई जावेद देखो मुझे तुम्हारा ये वाक्तन वाक्तन मालूम नहीं किन गहराईयों में खो जाना बिलकुल पसंद नहीं मुझे डर लगता है एक दिन तुम पागल हो जाओगे ये सुनकर जावेद बहुत हसा पागल होना बहुत मुझकिल है सादत लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसका खिला में देखना बढ़ता गया और उसकी खामोशी तवील सुकूत में तबदील हो गई और वो प्यारी सी मुझकुराट जो उसके होटों पर हर वक्त कहलती रहती थी बिल्कुल फीकी पड़ गई मैंने एक दिन उसे पूछा अखर बात क्या है तुम पत्थर बन गए हो हुआ क्या तुम्हे मैं तुम्हारा दोस्त हूँ खुदा के लिए मुझसे तो अपना राज ना शुपाओ जावेद खामोश रहा था जब मैंने उसको बहुत लान तान की तो उसने अपनी जबान खोली मैं कॉलेज से फारिग होकर देर बजे के करीब आऊंगा उस वक्त तुम्हें जो पूछना हो बता दूँ जो पूछना होगा बता दूँगा वादे के मताबिक वो ठीक देर बजे मेरे यहां आया वो मुझसे चार साल चुटा था बेहत खुबसूरत उसमें निस्वानियत की जलक थी पढ़ाई से मुझे कोई दिल्चस्पी नहीं थी इसलिए मैं आवारा गर्द था लेकिन वो बाकाइदगी के साथ तालीम हासिल का बाद है मैं उसको अपने कमरे में ले गया जब मैंने उसको सिगरेट पेश किया तो उसने मुझसे कहा क्या तुम मिरे रोग के मुटालिख पूछना चाहते हो मैंने का मुझे मालूम नहीं रोग है या सोग बहराल तुम असल हालत में नहीं हो तुम्हें कोई ना कोई जहनी तकलीव जरूर है वो मुस्कुराया इसलिए कि मुझे एक लड़की से मुहबत हो गई है मौबत? मैं बौकला गया जावेद की उमर बब मुश्किल अठारा बरसकी होगी वो खुद एक खूबरू लड़की की मानिन था उसको किसकी लड़के से महबत हो सकती या हो गई है वो तो कुमारी लड़कियों से कहीं ज्यादा शर्मीला और लचकीला था और वो मुझे बातें करता तो मुझे यू महसूस होता कि वो दहकानी दोशीजा जिसने पहली दफ़ा कोई इश्किया फिल्म देखा है आज मुझे कह रहा था कि मुझे एक लड़की से महबत हो गई है मैंने पहले समझा शायद मजब कर रहा है मजब उसका चेहरा बहुत सक्जीजा था ऐसा लगता था कि फिकर की अताह गहराईों में डूबा हुआ है आखिर मैंने उससे पूछा किस लड़की से महबत हुई है तुम्हें उसने कोई छेप महसूस ना की एक लड़की है जाहिदा हमारे परोस में रहती है बस उससे महबत हो गई है उमर सोला बरस करीब है बहुत खुब्सूरत है और भोली भाली चोरी छुपे उससे कई मुलाकाते हो चुकी है उसने मेरी महबत कुबूल कर ली है मैंने उससे पूछा तो फिर इस उदासी का मतलब क्या है जो तुम पर हर वक्त चाही रहती है उसने मुस्कुरा कर कहा सादत तुमने कभी महबत की हो तो जानो महबत उदासी का दूसरा नाम है हर वक्त आदमी खोया खोया सा रहता है इसलिए कि उसके दिल और दिमाग में सिर्फ खैले यार होता है मैंने जहईदा सा तुम्हरा जिकर किया और उसे कहा कि तुम्हारे बाद अगर कोई हस्ती मुझे अजीज है तो वो मेरा दोस्त सादत है यह कहने है कि क्या जरूरत ती पस मैंने कह दिया और जहईदा ने बड़ा इश्तियाग जाहिर किया कि मैं तुम्हें उससे मिलाओं उसे मेरी वो चीज पसंद है जिसे मैं पसंद करता हूँ बोलो चलोगे अपनी भावी को देख में मेरी समझ में ना आया कि उससे क्या कहूँ उसके पतले पतले नाजुक होटों कर लवज भावी सचता नहीं था मेरी बात का जवाब दो मैंने सरसरी तोर पर कह दिया चलेंगे जरूर चलेंगे पर कहा उसमें मुझसे कहा था कि वो कल शाम को पांच बजे किसी बहाने से लॉरंस गार्डन आएगी आप अपने दोस्त को जरूर साथ लाईएगा अब तुम कल जरूर तया रहना बलके खुदी पांच बजे से पहले पहले वहाँ पहुँच जाना हम जिम्खाना कलब के उस तरफ लॉन में तुम्हारा इंतजार करते होंगे मैं इंकार कैसे करता इसलिए कि मुझे जावेद से बेहत प्यार था मैंने वादा कर लिया लेकिन मुझे उस पर कुछ तरस आ रहा था मैंने अचानक पूछा लड़की शरीफ और पागबास है जावेद का चेहरा घुस्य सा तब दबाने लगा मैं जहिदा के बारे में इसी बाते ना सोच सकता हूँ ना सुन सकता हूँ तुम्हे अगर उसे मिलना है तो ठीक पांच बजे कल शाम लौरंस गार्डन पहुंच जाना खुदा आफिस तो वो एक्दम उठकर चला गया तो मैंने सोचने शुरू किया मुझे बड़ी नामत मैसूस हुई कि मैंने उससे ऐसा सवाल क्यूं किया जिससे उसके जजबात मजरू हुए आखिर वो उससे महबत करता था अगर कोई लड़की किसी से महबत करे तो जरूरी नहीं कि वो बदक्रदार हो जावेद मुझे अपना मुखलिस तरीन दोस्त तस्लीव करता था यही वज़ा है कि वो नाराजगी के बावजूद मुझे बरहम ना हुआ और मुझे को जाते भी यह कह गया कि वो शाम को लॉरंस गार्डन आए मैं सूचता था कि जाहिदा से मिलकर मैं उसे किस पस्ट की बातें करूँगा बेशुमार बाते मेरे जहन में आई लेकिन वो इस काबिल नहीं थी कि किसी दोस्त की महभूबा से की जाएं मेरे मुतालिक खुदा मालुमोर उससे क्या कुछ कह चुका होगा यकीनल उसने मुझसे अपनी मुहबत का इजहार बड़े वालियाना तोर पर किया होगा ये भी हो सकता है कि जाहिदा के दिल में मेरी तरफ से हसद पैदा होगया हो क्योंके औरतें अपनी आशिकों की मुहबत बढ़ते नहीं देख सकती मेरा शायद मेरा मजाख उड़ाने के लिए उसने जावेश से कहा हो कि तुम मुझे अपने प्यारे दोस्तों से जरूर मिला हो मैराल मुझे अपने अजीज तरीन दोस्ती महबूबा से मिलना था उस तक्रीब पर मैंने सोचा कोई तोफ़ा तो ले जाना चाहिए राद बर गौर करता रहा आखिर एक तोफ़ा समझ में आया कि सोने के टॉप्स ठीक रहेंगे अनार कली में गया सब दुकाने पन मालूम हुआ कि इत्वार की तातील है लेकिन एक जोहरी के दुकान खुली थी उससे टॉप्स हरी थे और वापस घर आया चार बज़े तक शश्यों पजवें उक्तला रहा कि जाओं या ना जाओं मुझे कुछ हिजाब सा मैसूस होता था लड़कियों से बे तकल्फ बाते करने का आदी नहीं था इसलिए मुझे पर घबराहट का आलंग तागी था दोपहर का खाना खाने के बाद मैंने कुछ देर सोना चाहा मगर करवटे बदलता रहा टॉप्स मेरे तक्ये के नीचे पड़े थे ऐसा लगता था के लोग दहेकते हुए अंगारे हैं उठा गुसल किया उसके बाद शेफ फिर नहाया और कपड़े बदलकर बड़े कबरे में क्लॉक की टिक टिक सुनने लगा तीन बच चुके थे अख़बार उठाया मगर उसकी एक ख़बर भी न पढ़ सका अजीब मुसीबत थी इश्क मेरा दोस्त कर रहा था और मैं एक एक स्म का मजनूब बन गया था मेरा बहतरी सूट रेंकिन का सिला हुआ मेरे बदन पर था रुमाज नया शू भी नया मैंने ये सिंगार इसलिए किया था कि जावेद ये तारीफ के पुल जहिदा के सामने बांधे हैं कहीं तूटना जाए साड़े चार बज़े मैं उठा अपनी रिले की बहतरीन साइकल ली और आहिस्ता आहिस्ता लॉर्डेंस गार्डल रवाना हो गया जिम खाना कलब के उस तरफ लॉर्ड में मुझे जावेद दिखाई दिया वो अकेला था उसने जोर का नारा बुलंद किया मैं जब साइकल पर से उत्रा तो वो मेरे साथ चिमट गया कहने लगा तुम पहले ही पहुँच गया बहुत अच्छा किया जाहिदा बाती ही होगी मैंने दो उससे कहा था कि मैं अपनी कार भेश दूँगा मगर वो रजामन नहुई तांगे में आएगी जावेद के बात की एक कार थी बेबी आस्टिन खुदा मालूम किस सदी का मॉडल था ज्यादा तर ये जावेद ही इसके इस्तिमाल में आती थी लॉर्स गार्डन्स में दाखिल होते वक्त ये अजूबा रोजगार मोटर देख ली थी मैंने उससे कहा आओ बैठ जाएं लेकिन वो रजामन नहुआ मुझसे कहने लगा तुम ऐसा करो बाहर गेट पर जाओ एक तांगा आएगा जिसमें एक दुबली पतली लड़की सियाब बुर्का पहने होगी तुम तागे वाले को ठहरा लेना उससे कहना मैं जावेद का दोस्त साधत हूं उसने मुझे तुम्हारे इस्तिकबाल के लिए भेजा है नहीं जावेद मुझ में इतनी चुरत नहीं ला हौल वला जब तुम नाम बता दोगे तो उसे चू करने के भी चुरत नहोगी तुम्हारी चुरत का सवाल ही कहा पैदा होता है या जिसे बात में याद करके आदमी महजूस हो सके जब जाहिदा से मेरी शादी हो जाएगी तो हम आज के इस वाके को याद करके खूप हस करेंगे जाओ मेरे भाई तो बस अब आती ही होगी मैं जावेद का कहना कैसे मोड सकता था बादिले नाखास्ता चला गया और गेट से कुछ दूर खड़ा रहे कर उस तांगे का इंतिजार करने लगा जिसमें जाहिदा अकेली काले बुरके में हो आदी खंटे के बाद एक तांगा अंदर दाखिल हुआ जिसमें एक लड़की ने काले रेश्मे बुरके में पिछली दंशिस्त पर तांगे फैलाई बैठी फैलाई बैठी हुई थी मैं छेपता सिमटता डरता आगे बढ़ा और तांगे वाले को रोका उसने फॉरण अपना तांगा रोक लिया मैंने उससे कहा यह सवारी कहां से आई है तांगे वाले ने जरा सक्ती से जवाब दिया तुम्हे इससे क्या मतलब जाओ अपना काम करो बुरका पोश्ट लड़की ने महीन सी आवाज में तांगे वाले को डाटा तुम शरीफ आजिनों से बात करना भी दिया है फिर वो जावेद मैं जावेद का दोस्ट साधत हूँ आपका नाम जाहरदा है ना उन्हें बड़ी नर्मी से जवाब दिया जी हां मैं आपके मुतालिक उन्हें से बहुत सी बाकासर चुकी हूँ उसने मुझसे कहा था कि आप इसी तरह से मिलूं और देखूं कि आप मुझसे किस पर आप पेश आती है वो उधर जिम्हाना कलब के पास घास के तख्ते पर बैठा आपका इंतिजार कर रहा है उसने नकाब उठाई अच्छी खासी शक्रूरत थी मुझसे कहा आप अगली नश्यस पर बैठ जाईए मुझे एक जरूरी काम है अभी चंद मिन्टों में बैठना पड़ेगा मैं इंकार नहीं कर सकता था अगली नश्यस पर कोचवार के साथ बैठ गया तांगा इसम्बली हॉल के पास से गुजरा तो मैंने तांगे वाले से कहा भाई साब यहां कोई सिग्रेट वाले की दुकान हो तो तरह देर के लिए ठैर जाना मेरे सिग्रे सब्सक्राइब तांगे वाले ने अपना तांगा रोका वह उत्रा तो जाहिधा ने कहा आप क्यों तकलीफ करते हैं तांगे वाला ले आएगा मैंने कहा इसमें तकलीफ की क्या बात है और उस पानवाले के पहुंच गया एक ृबिया गोल फ्लैक की लिए एक माचिस दो प कोचवान पांच के नोट से बागी पैसे लेकर मुड़ा तो कोचवान मेरे पीछे खड़ा था उसने तबी आवाज में मुझसे कहा हुजूर इस और से बचकर रही है गाए मैं बड़ा है रान हुआ क्यूं कोचवान ने बड़े वसूख से कहा फाहिशा है उसका का काम यही ह कि शरीफ और नजवान लड़कों को फांसती है मेरे तांगे में अकसर बैठती है यह सुनकर मेरे आवसान खत्रा हो गए है मेरे तांगे वाले से कहा है खुदा के लिए तुम उसे वहीं छोड़ा हो जहां से लायो कहे देना कि मैं उसके साथ जाना नहीं चाहता है इसलिए यह के मेरा दोस्त लौरेंस गार्डन से इंतिजार कर रहा है तांगे वाला चला गया मालूम नहीं उसने जायदा से क्या कहा मैंने एक दूसरा पांगा लिया और सीदा लौरेंस गार्डन पहुंचा देखा कि जावेद एक खुबसूरत लड़की से महवे गुफदुगू वो बड़ी शर्मीली और सजीली थी मैं जब पास आया तो उसके फॉरन डुपट्टे से मुझ चुपा लिया जावेद ने बड़ी खवगी आमेज लेज़े में मुझसे कहा अरे तुम कहा गारत हो गए ते तुम्हारी भावी कब की आई बैठी है समझ में ना आया क्या कहूं सक्ट बॉकला गया उस बॉकला अर्ट में ये कह गया कि वो कौन थी जो मुझे तांगे में मिली जावेद हरसार मजाक ना करो मुझसे बैठ जाओ और अपनी भावी से बाते करो ये तुमसे मिलने की बहुत मुश्ताग थी मैं बैठ गया और सली की कोई बात नं कर सका इसलिए कि मेरे दिल और दिमाग पर वो लड़की या औरत मसलत थे हो गई थी जिसके मुतालिक तांगे वाले ने मुझसे बड़े खुलूस से बताया था कि फाहिशा है फाहिशा एकि आज़ की कहानी